Hello everyone, welcome to Careersinfo dot in. स्वागत करती हूँ आपका करियर इन्फो में। इस वीडियो में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय की वैकेंसी देखेंगे, जो कि एक आवासीय विद्यालय है और बालिका विद्यालय है। इसमें जो भी वैकेंसीज आती हैं वो एक फ़ीमेल कैंडिडेट के लिए ही आती हैं। तो ये टोटली सिर्फ आ, महिला अभ्यर्थी होते हैं वही इसमें अप्लाई कर पाएंगी। और सैलरी जो है वो चौबीस हज़ार दो सौ होगी। इसमें अप्लाई करने का सबसे अच्छी बात ये होती है कि कोई भी आपका एग्ज़ाम नहीं होता और ना ही कोई इंटरव्यू होता है। इसमें डायरेक्ट आप जो है फॉर्म फिल करेंगे और सारे डॉक्यूमेंट अपने सबमिट करेंगे और उसके बाद वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है एंड उसके बाद मेरिट लिस्ट बनती है और उसमें आपका नाम होता है तो आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है, आपको सीधे जाकर उसमें ज्वाइन करना होता है। ये वन ईयर का जो है ग्यारह महीने का जो है ये CONTRACTUAL CONTRACTUAL साइन होता है और आगे भी ये रिन्यू होता रहता है। तो चलिए देखते हैं वैकेंसी को डिटेल में। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर अभी अभी विजिट कर रहे हैं तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, इससे आपकी कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस नहीं होगी। तो ये वैकेंसी आई हुई है पूर्वकालिक शिक्षिका और अंशकालिक शिक्षिका। पहले तो मैं आपको बता देती हूँ पूर्वकालिक और पूर्णकालिक और अंशकालिक क्या है। अंशकालिक जो है पार्ट टाइम टीचर के लिए होता है और पूर्णकालिक जो है तो होता है वो फुल टाइम टीचर के लिए रिक्रूटमेंट होती है। और ये वैकेंसी आई हुई है आपकी फिरोज़ाबाद से आई हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जनपद फिरोजाबाद में संचालित कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय बालिका विद्यालयों में कक्षा छः से आठ में रिक्त पद एवं उच्चीकृत कस्तूरबा गांधी आवासीय और बालिका विद्यालय में नवीन स्वीकृत पदों पर चयन हेतु भारतीय नागरिकों से आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। इसमें जो है ये नोटिफिकेशन पहले भी आया हुआ था 28 मई को, तो उसमें उसमें ही जो है कुछ चेंजेस आए हैं जो कि लखनऊ से थे, तो अभी उसको करके ये चार सात दो हज़ार चौबीस दिनांक से अनुमोदन किया गया है। तो यहाँ पर आपको अंतिम तिथि अप्लाई करने की जो है वो है 25 जुलाई के पहले तक आपको इसमें अप्लाई कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं, स्पीड पोस्ट के थ्रू आप अप्लाई कर, एक मिनट, हाँ स्पीड पोस्ट से आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए 25 जुलाई को आप तक आप पंजीकृत स्पीड पोस्ट द्वारा कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी सिविल लाइंस फिरोजाबाद पर प्राप्त हो जानी चाहिए। अंतिम तिथि के बाद प्राप्त आवेदन पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जो वैकेंसीज आई हुई हैं वो साइंस के लिए हैं। Full time science one post E W S E W S के लिए। एज जो है वो 25 से 45 साल वाले कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। इसमें जे बी सी होना चाहिए वर्ग में। इसके इसके अलावा स्नातक उच्च प्राथमिक स्तर का टेट आपने क्लियर किया हो और साथ में बीएड किया हो एनसीईटी से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पे चौबीस हज़ार दो सौ होगी। पार्ट टाइम टीचर के लिए कंप्यूटर में वैकेंसी है, एक ही पोस्ट है और इसमें भी सैलरी जो है वो बारह हज़ार एक सौ अट्ठारह रुपये होंगे, सॉरी एक सौ इक्यासी। और यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ आपका बीएड होना चाहिए। और यहाँ पर टेट नहीं है, टेट क्लियर मतलब इसमें पार्ट टाइम में और कंप्यूटर में टेट का यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है कुछ भी कि क्लियर होना चाहिए, बस आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और आपका बीएड होना चाहिए। और कंप्यूटर में आपका पीजीडीसीए या बीसीए या बीएससी कंप्यूटर साइंस से किया हो या फिर डीओएसी से, से आपने ओ लेवल ए लेवल किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आ, ये सारी वैकेंसी जो है सिक्स टू एट के लिए है। अब नेक्स्ट जो है अंशकालिक स्काउट गाइड शारीरिक शिक्षक के लिए वैकेंसी है। इसमें भी एक पोस्ट है। बीपीएड वाले कैंडिडेट, बीपीएड, सीपीएड और डीपीओ वाले कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। बारह हज़ार एक सौ इक्यासी यहाँ पर आपको पैसे सैलरी में दी जाएगी। लेखाकार के लिए वैकेंसी है, एक पोस्ट है और स्नातक वाणिज्य होना चाहिए, कॉमर्स के साथ आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए और एमएस ऑफिस का आपको नॉलेज होना चाहिए। तेरह हज़ार छः सौ तिहत्तर रुपये यहाँ पे आपको दिए जाएंगे। इसके अलावा और भी वैकेंसीज है, सहायक रसोइया, रसोइया, चपरासी और चौकीदार के लिए रिक्रूटमेंट है यहाँ पे। इनकी भी सैलरी यहाँ पे मेंशन की गई है और काफ़ी अच्छी वैकेंसी है यहाँ पर। मैं आपको बताया समस्त पदों का चयन जो है वो एक अप्रैल 2024 को न्यूनतम आयु जो है 25 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम आयु जो है वो 45 वर्ष के अंदर होनी चाहिए। इसमें आपको जो है डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स होते हैं, जैसे पदों में नवीन चयन किया जाएगा और इच्छुक अभ्यर्थी आवेदन पत्र के साथ अपने समस्त शैक्षणिक एवं आरक्षण संबंधी प्रमाण पत्रों का स्वप्रमाणित छाया प्रति संलग्न करेंगे और आवेदन पत्र के लिफाफे पर आवेदन पत्र का नाम स्पष्ट रूप से लिखा जाना होना चाहिए। ये सारी चीज़ें ग्यारह महीने उनतीस दिन का ये जो है वर्क होगा आपका 2024 से 2025 का सेशन जो आपको दिया जाएगा अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो। और यहाँ पर देखिए कुछ जो है ना मेरिट जो आपकी बनेगी वो इसके अकॉर्डिंग हाई स्कूल में आपकी जो है हंड्रेड में से टेन ऐसे परसेंटेज आपको मिलेंगे, इंटरमीडिएट के टेन मिलेंगे और ग्रेजुएशन के ट्वेंटी और प्रशिक्षक अगर आप आ, आपने बीएड किया है तो तीस नंबर मिलेंगे आपको। तो इस तरीके से मार्क्स आपको दिए जाएंगे। टेट की अनिवार्यता है यहाँ पर नहीं, यहाँ पर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। उनतीस सात दो हज़ार तेरह के पूर्व कार्यरत शिक्षकों के लिए टेट की अर्हता अनिवार्य नहीं होगी। कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों की गई सेवा अवधि से प्रत्येक संपूर्ण शैक्षिक वर्ष के लिए अतिरिक्त दो अंक बारह अंक होंगे, अधिकतम तीस अंक बारह अंक होंगे।
ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। काउंसलिंग और साक्षात्कार हेतु कोई भी मार्ग व्यय अथवा अन्य भत्ता नहीं दिया जाए। तो ये सब चीज़ें हैं। इसमें कोई भी आपको इंटरव्यू या इस तरीके से कुछ नहीं, बस मेरिट के थ्रू सिलेक्शन होता है। फिरोज़ाबाद की वैकेंसी है। वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो नीचे कमेंट बॉक्स में आप मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा किस डिस्ट्रिक्ट से वैकेंसी चाहते हैं मेंशन करना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ जिसको इसकी नीड है। चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.